Hello friends, welcome to the fast track revision course of competition community. मैं हूं निखत परवीन खान और competition Community के इस प्री ओरिएंटेड रिवीजन कोर्स में आज हम पॉलिटी के कुछ और इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस डील करेंगे। देखिए, हमने अब तक के काफ़ी सारे क्वेश्चंस डील कर चुके हैं। कुछ लोगों का कहना था कि इसमें क्वेश्चंस और इंक्लूड किए जाएं, कुछ लोगों का कहना था कि एक्सप्लेनेशन और किया जाए, कम किया जाए, व्हाटसोएवर। और इतना आप देखिएगा कि अब तक हमने जितने क्वेश्चंस डील किए हैं उसमें कोशिश ये हुई है कि ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स हम उसमें कवर कर सकें। और आप देखेंगे कि भले ही नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस इसमें कंपैरेटिवली आपको कम लगेंगे, पर एक एक क्वेश्चन के पीछे जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है उससे अपने आप में बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे। और रही बात अगर उन्हीं टॉपिक्स को आपको और डिटेल में पढ़ना है तो देखिए प्रीलिम्स का जो पूरा सिलेबस है उससे रिलेटेड पूरा का पूरा लेक्चर वीडियोस competition Community आपको अवेलेबल करवाता है। आपने सुना ही होगा competition Community का एक Mobile कोर्स लॉन्च हुआ है जिसमें आपको प्री से रिलेटेड सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस अवेलेबल हैं। सो, अगर आपको जो टॉपिक्स यहाँ पे आपको शॉर्ट में लग रहे हैं या कोई ऐसे टॉपिक्स है जो आपने डील नहीं किए हैं या आपको पूरा ही प्रीलिम्स ओरिएंटेड कोई स्टडी करनी है तो आप Mobile कोर्स एक बार व्यू कर सकते हैं। You can visit competition community website and purchase the mobile course. Is that clear? So let us start today's polity FTR session. So question number one है आपका, इनमें से कौन सा कथन सत्य है? You have to identify the correct statement. S K Dhar committee ने भाषाई आधार पर राज्यों के गठन का समर्थन किया था। दूसरा है आपका, फजल अली आयोग ने राज्यों के पुनर्गठन में एक राज्य एक भाषा के सिद्धांत को स्वीकार किया था। सी है दोनों कथन सत्य हैं और डी है इनमें से कोई नहीं। ठीक, तो बताइए ये क्वेश्चन जो है आपका, आ, जो भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हुआ था भारत में, उससे संबंधित आयोगों के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा है। क्या होगा इसका आंसर? यस, इसका आंसर है डी, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ द अबव। ठीक, तो देखिए भाई, इंडिया में आप सभी जानते हैं कि आफ्टर इंडिपेंडेंस कई चरणों में भारत में राज्यों का गठन हुआ और राज्यों के पुनर्गठन के लिए कई आयोग बनाए गए थे और एक बड़ा आधार भाषाई आधार था। भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हो या नहीं हो, इस बात पर काफ़ी वक्त तक की कंट्रोवर्सी चली थी। और इसी सिलसिले में सन 1948 में आप देखेंगे एस के धर कमेटी बनाई गई थी, लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस कमीशन के लिए ये एस एस के धर कमेटी बनाई गई थी सन 1948 में। और इन्हों इन्होंने जो सिफारिश दी थी वो ये दी थी कि भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन नहीं होना चाहिए, प्रशासनिक सुविधा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन होना चाहिए। तो इवोल्यूशन ऑफ स्टेट जो हुआ उनके रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग ये था कि आप राज्यों को बनाइए पर प्रशासनिक सुविधा के आधार पर बनाइए, ना कि भाषाई आधार पर। तो इसमें जो स्टेटमेंट वन दिया हुआ है ना कि एस के धर कमेटी ने भाषाई आधार पर राज्यों के गठन का समर्थन किया था, ये गलत है। इन्होंने इस चीज़ को सिरे से नकार दिया था कि लिंग्विस्टिक बेसिस पर आप रीऑर्गेनाइज कर सकते हो। फिर उसके बाद हुआ ऐसा कि आंध्र प्रदेश जो है वो 1953 में भाषाई आधार पर पहला राज्य बन गया। हम सभी जानते हैं कि 1953 में Andhra Pradesh Andhra Pradesh became the first state जो कि लिंग्विस्टिक बेसिस पर बना था। अब उसके बाद से ख़ासतौर पर जो साउथ इंडियन रीजन है इंडिया का, वहाँ से आंदोलन तेज़ होने लगा कि दूसरे राज्यों का भी गठन आप कीजिए भाषाई आधार पर। इस वजह से in the very same year, that is in the 1953, government was forced to form another commission under the chairmanship of Fazal Ali. तो याद रखेंगे ये जो नाइन एस के धर कमेटी आप पढ़ रहे हैं वो 1948 में बनी थी और ये जो फजल अली कमेटी आपने इन स्टेटमेंट्स में देखा ये 1953 में बनी थी। 53 की ये जो फजल अली कमेटी थी इनसे यही रिकमेंडेशन मांगा गया। Actually it was a state reorganisation committee, SRC थी ये, और इनसे रिकमेंडेशन मांगा गया कि किस आधार पर राज्यों का पुनर्गठन होना चाहिए, सेम जो एस के धर कमेटी थी। तो इन्होंने कहा कि भाषाई आधार पर आप राज्यों का पुनर्गठन कर सकते हैं, पर इन्होंने एक लैंग्वेज एक state, one language one state, एक भाषा एक राज्य की थ्योरी को पूरी तरह से नकार दिया। मतलब इन्होंने कहा कि हार्ड एंड फास्ट ये ज़रूरी नहीं है कि एक भाषा हो तभी एक राज्य हो सकता है। इनका ये कहना था कि भारत की एकता यानी यूनिटी को प्रायोरिटी या प्राथमिकता देते हुए ही आप प्रशासनिक पुनर्गठन करिए राज्यों का। हाँ, भाषा आधार हो सकती है पर इतना स्ट्रिक्ट आधार नहीं हो सकती कि एक राज्य में स्ट्रिक्टली एक ही भाषा होगी या एक भाषा वाला ही एक राज्य होगा। तो याद रखें कि हालांकि इन्होंने रेकमेंड किया था कि भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन होना चाहिए, पर वन लैंग्वेज वन स्टेट वाला जो स्लोगन है इसे इन्होंने नकार दिया और यूनिटी को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया लैंग्वेज के ऊपर। ठीक है, तो आप देख सकते हैं जो स्टेटमेंट टू ये कहता है ना कि फजल अली आयोग ने राज्यों के पुनर्गठन में एक राज्य एक भाषा के सिद्धांत को स्वीकार किया था, तो ये स्टेटमेंट इसलिए गलत है। तो पहला गलत है क्योंकि भाषा आधार नहीं स्वीकारा था, प्रशासनिक आधार स्वीकारा था। दूसरा गलत है क्योंकि भाषा आधार इन्होंने स्वीकारा ज़रूर था, सिफारिश ज़रूर की थी, लेकिन इन्होंने एकता यूनिटी को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया था लैंग्वेज के ऊपर, इसलिए आपका आंसर होगा option D, none of the above options are correct. That is clear. Okay, now let us move on to the question number 2. The question number 2 is, which is not included in the definition of state? राज्य की परिभाषा में कौन सा शामिल नहीं है? आपका फर्स्ट ऑप्शन है केंद्रीय विधानमंडल एवं कार्यपालिका, दूसरा है राज्य के विधानमंडल एवं कार्यपालिका, तीसरा है राज्य की न्यायपालिका, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ये राज्य की परिभाषा के ऊपर से क्वेश्चन पूछा गया है कि जो प्रशासनिक शब्द राज्य होता है उसमें इनमें से क्या शामिल नहीं किया जाता। क्या होगा इसका आंसर? आंसर होगा ऑप्शन सी, स्टेट जुडिशरी, राज्य न्यायपालिका।
देखिए आर्टिकल 12 जो है हमारा फंडामेंटल राइट जहाँ से स्टार्ट होता है, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं स्टेट की डेफिनेशन दी गई है कि आगे आने वाले प्रावधानों में आर्टिकल 12 कहता है कि आगे आने वाले प्रावधानों में भी जहाँ पे राज्य शब्द यानी स्टेट शब्द का इस्तेमाल होगा वहाँ पे राज्य शब्द के अधीन कौन सी इकाइयाँ आएंगी, व्हाट ऑल गवर्नमेंट यूनिट्स और what all units will come under the definition of state, ये आर्टिकल 12 जो है वो डिफाइन करता है। और वो कहता है कि केंद्रीय, राज्य और स्थानीय स्तर के जितने भी आपके विधायी और कार्यकारी इकाइयाँ हैं, मतलब सेंट्रल, स्टेट और लोकल लेवल की जितनी भी आपकी लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव यूनिट्स हैं वो सब स्टेट की डेफिनेशन के अंदर आएंगी। इवन पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जो होती हैं वो भी आपकी स्टेट के अंदर आएंगी, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड्स भी आएंगे, लोकल बॉडीज़ भी आएंगी, ठीक है, सेंट्रल पार्लियामेंट भी आएगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी आएगा। ये जो बात की मैं बात कह रही हूँ वो सारे एग्जाम्पल हैं, जो मैंने पहले एक लाइन में कहा वो इसका क्रक्स है। केंद्रीय, राज्य और स्थानीय स्तर की विधायी और कार्यकारी इकाइयाँ राज्य की परिभाषा के अंतर्गत आती हैं। यानी अगर कहीं लिखा गया है कि the state shall grant you this and that fundamental right, तो यहाँ पे स्टेट मतलब संसद, स्टेट मतलब मंत्रिमंडल, स्टेट मतलब डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, स्टेट मतलब गवर्नमेंट की कोई भी ऐसी इकाई जो केंद्र, राज्य या स्थानीय स्तर की है, विधायी हो चाहे कार्यकारी हो, पर इसमें न्यायिक इकाई नहीं आती, ठीक है, इसमें जुडिशियरी इंक्लूड नहीं की जाती है। इस वजह से इसका जो ऑप्शन सी है राज्य की न्यायपालिका, that is the correct option for this question कि क्या स्टेट की डेफिनेशन में इंक्लूड नहीं है। Is that clear? Now let us move on to the question number 3। So question number 3 है, वर्ष 1999 की वर्मा समिति निम्न से किसे संब-, किससे संबंधित है? तो पहला ऑप्शन है मूल अधिकार, दूसरा है मूल कर्तव्य, तीसरा है नीति निदेशक तत्व और चौथा है संविधान का संशोधन। आपको बताना यह है कि ये जो कमेटी का मेंशन है किसमें इसका मतलब कह सकते हैं आपका किससे इसका लेना देना है। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? यस, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, मूल कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज। देखिए एक्चुअली फंडामेंटल ड्यूटीज़ से क्वेश्चन पूछा गया मौलिक कर्तव्य से। आप सभी जानते हैं कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है वो गैर न्यायोचित है, नॉन जस्टिशिएबल है। इसका मतलब ये कि इसके इम्प्लीमेंटेशन को आप लॉफुली एनफोर्स नहीं कर सकते, they are legally non enforceable. कोई अपनी ड्यूटी निभाए या ना निभाए उस पर कोई भी कानूनी कार्रवाइयाँ नहीं हो सकती। लेकिन क्योंकि लोग खुलेआम मौलिक कर्तव्य का उल्लंघन कर रहे थे और उस वजह से किसी न किसी तरह की क्षति पहुंच रही थी, इसलिए 1999 में ये वर्मा कमेटी का गठन हुआ to identify the legal provisions which will help in the implementation of fundamental duties. मतलब उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि ऐसे कौन-कौन से कानूनी प्रावधान हैं जो मौलिक कर्तव्यों को इम्प्लीमेंट करने में हेल्प कर सकते हैं। और उन्होंने फिर कई सारे जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लीगल प्रावधान हैं उनका मेंशन किया, जैसे कि आईपीसी का मेंशन किया, कुछ सीआरपीसी के लॉज का मेंशन किया। उन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर में बना जो नेशनल ऑनर्स एक्ट है, जिसमें आप जो राष्ट्रीय चिन्ह है उनका अपमान करते हैं तो आपको सज़ा होती है, उसको आइडेंटिफाई किया। उसके अलावा सन 1955 में जो आपका protection of civil rights act आया था उसका मेंशन किया कि कास्ट और रिलीजन से रिलेटेड अगर कुछ भी क्राइम होगा तो उस एक्ट के तहत सज़ा मिल सकती है। मतलब उन्होंने ये आइडेंटिफाई किया कि भारत में कौन-कौन से ऐसे कानूनी प्रावधान हैं जिन्हें, जिनसे मौलिक कर्तव्यों को इम्प्लीमेंटेशन, मौलिक कर्तव्यों के इम्प्लीमेंटेशन को बल मिल सकता है, इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। क्योंकि वैसे तो फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हैं उसे आप लीगली इन्फोर्स नहीं कर सकते, पर उनकी प्रोटेक्शन हो सके, सेफगार्ड हो सके, इसलिए क्या कुछ ऐसे फंड, कुछ ऐसे लीगल प्रावधान हैं, तो उन्होंने कुछ चीज़ों की लिस्ट बताई थी, आप ये कह सकते हैं। ठीक है, तो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कुछ एक्ट्स थे, वो आईपीसी के थे, सीआरपीसी के थे, नेशनल ऑनर्स एक्ट थे, उसमें क्या-क्या प्रावधान मौलिक कर्तव्य से जुड़ा हुआ है या कुछ ऐसी चीज़ें जो मौलिक कर्तव्य करने कहती हैं और उसका खुले तौर पर उल्लंघन करने से किस तरह की सज़ाओं का प्रावधान है, वो दिया है। आप ऐसे बिल्कुल ये ना सोचें कि उन्नीस सौ निन्यानवे की इस वर्मा कमेटी ने ये बोल दिया कि मौलिक कर्तव्य के उल्लंघन पर सज़ा होगी या इसे जस्टिसेबल कर दिया, नहीं, इन्होंने सिर्फ एक लिस्ट बताई थी उन कानूनी प्रावधानों के बारे में जो मौलिक मौलिक कर्तव्यों को इम्प्लीमेंट करने में हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि नेशनल ऑनर्स एक्ट इकहत्तर, ठीक, उसके अलावा आपका protection of civil right act 1955, IPC और सीआरपीसी की कुछ और धाराएं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट भी इसके अंदर शामिल है। ठीक, सो इसकी वजह से वर्मा कमेटी अगर आप देखेंगे तो ये सीधा सीधा फंडामेंटल ड्यूटी से रिलेटेड है। Is that clear? Now let us move on to the next question, question number 4. So आपका अगला क्वेश्चन नंबर 4 है, निम्न में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का नहीं है? ठीक है, मतलब कॉन्करेंट लिस्ट पर से क्वेश्चन पूछा और पूछा इनमें से कौन सा जो सब्जेक्ट है वो कॉन्करेंट लिस्ट में नहीं है, और आपके ऑप्शन है marriage and divorce, newspaper book and print press, population control and family planning and none of the none of these. ठीक है, क्या होगा इसका आंसर? यस, इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। इसका मतलब जो पहले के तीन ऑप्शंस हैं वो सब कॉन्करेंट लिस्ट में शामिल है, वो सारे के सारे जो हैं वो समवर्ती सूची में शामिल हैं। तो देखिए इस पर हम पहले भी क्वेश्चंस ले चुके हैं, पर ये पूरी तरह से डिवीजन ऑफ पावर का फैक्चुअल क्वेश्चन है। आपको बताया ही मैंने कि जो आपकी यूनियन लिस्ट है यानी कि केंद्रीय सूची, उसमें आपके अर्लियर 97 सब्जेक्ट्स थे और अब 100 सब्जेक्ट्स हैं। उसके बाद जो स्टेट लिस्ट है इसमें पहले 66 सब्जेक्ट्स थे, अब 61 है। उसके अलावा जो कॉन्करेंट लिस्ट है समवर्ती सूची, उसमें पहले 47 सब्जेक्ट्स थे और अब 52 हैं।
ठीक है, इन पर केंद्र, इस पर राज्य और इसमें दोनों मिलकर के निर्णय लेते हैं। तो ये जो सूचियां हैं ना, इन्हें एक बार रीड ज़रूर कर लीजिएगा। आपकी किताबों में पीछे अपेंडिक्स में ये सूचियां दी गई दी गई रहती हैं। मैं ये नहीं कहती कि आपको ये पूरे सौ सूचियां याद हो जाएंगी या इकसठ या बा, बा, बावन सूचियां याद हो जाएंगी, लिस्ट याद हो जाएंगे, बट कोशिश करिए कि कुछ बार रीड कर लें, ठीक है, क्योंकि ऐसा फैक्चुअल क्वेश्चन भी पूछता है, कई बार दिमाग में रहती है चीज़ें और कई बार लॉजिकली भी समझ में आ जाती है कि किन पर केंद्र का नियंत्रण होना चाहिए, किन पर राज्य का होना चाहिए, किन पर दोनों का होना चाहिए। जैसे एजुकेशन को बाद में डाला गया तो जाहिर सी बात है एजुकेशन जो है केंद्र और राज्य दोनों मिलकर डिसाइड करेंगे। वन क्षेत्र है तो वन क्षेत्र की जो नीतियाँ हैं वो केंद्र और राज्य दोनों मिलकर के डिसाइड करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इम्पोर्टेंस जो होता है, कुछ जैसे स्पेस से रिलेटेड चीज़ें हो गई, डिफेंस से रिलेटेड चीज़ें होंगी, इन पर जो भी कानून बनेंगे वो केंद्र में बनेंगे, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से रिलेटेड चीज़ें होंगी, ठीक है, लेकिन लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, हाइजीन, इससे रिलेटेड, कृषि से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो राज्य सूची में आएंगी। तो मैं ये नहीं कहती कि आप पूरा इसे रट लें, पर एक दो बार रीडिंग ज़रूर मार लें, क्योंकि इस पर से भी क्वेश्चन आए हैं कि कौन सा केंद्रीय सूची में है बताइए, कौन सा राज्य सूची में, कौन सा समवर्ती सूची में, ठीक है। तो इसमें जो दिए गए ऑप्शंस हैं, marriage and divorce, newspaper book print, book and print press, population control and family planning, ये सारे के सारे आपकी कॉन्करेंट लिस्ट के हैं, इसलिए इसका आंसर जो होगा वो होगा option D, none of the above. ठीक है, दैट इज इट. एक शॉर्ट सिंपल क्वेश्चन था पर फैक्चुअल था और आपको मेरा ध्यान मुझे एक्चुअली दिलाना था कि आपको ये लिस्ट भी एक दो बार पढ़नी चाहिए। ठीक है, now let us move on to the question number five. So the next question, question number five reads as, Bharat में भ्रष्टाचार पर नियंत्रण व नागरिकों की शिकायत के निवारण हेतु निर्मित वैधानिक व संस्थागत ढांचों को क्रम से जमाइए। आपको कुछ प्रिवेंशन ऑफ करप्शन या क्राइम रिलेटेड जो भी लेजिस्लेशंस या एजेंसीज बनी हैं उनके उनके बारे में दिया गया और उसको ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट यानी कब वो बनी थी उसके हिसाब से क्रम में जमाना है, यानी कि जो सबसे पहले बनी थी उसे पहले और जो सबसे लास्ट में बनी उसे लास्ट में जमाना है। और आपके ऑप्शंस हैं या जो दिए गए हैं वो है भारतीय दंड संहिता, इंडियन पैनल कोड, फिर है आपका सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, फिर आप, फिर है आपका सेंट्रल विजिलेंस कमीशन और चौथा है आपका प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट। ठीक, और आपके कोड दिए हुए हैं, क्या होगा इसका सही सही आंसर बताइए, ए बी सी या डी? यस, इसका करेक्ट आंसर होगा option A, one two three and four. मतलब जिस क्रम में वो दिए गए ना वो ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट हिसाब से बिल्कुल सही है। सबसे पहले भारतीय दंड संहिता अस्तित्व में आई, आप जानते हैं कि लेजिस्लेशन 1860 में आया और ये इन्फोर्स हुआ 1862 में, अठारह सौ बासठ में ये भारतीय दंड संहिता इन्फोर्स हुई थी। ठीक है, आईपीसी सीआरपीसी इंडिया के दो मेन पुलिस लॉज हैं, अठारह सौ बासठ में आई थी आईपीसी। उसके बाद सीबीआई, मैंने इसके पहले भी वीडियो में जिक्र किया है कि 1941 में बना था। उसके अलावा सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का भी हमने उल्लेख किया है कि कब बना था ये, सांथानम कमेटी की सिफारिश पर 1964 में। और उसके बाद जो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट है, भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम है, यह आया था 1988 में। ठीक है, तो पहला वाला 1862 में आया, दूसरा वाला आपका 1941 में, मतलब कि सीबीआई सीवीसी 1964 में आया, और चौथा जो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट है वो 1988 में आया। तो सबसे पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये। तो इस हिसाब से आपका जो ऑप्शन ए है 1 2 3 एंड 4 ये करेक्ट है। ठीक है, now let us move on to the question number 6। So question number 6 है, निम्न से किसे दोनों सदनों में बोलने एवं कार्यवाहियों में भाग लेने का अधिकार है? प्रधानमंत्री, मंत्री, महान्यायवादी और उसके बाद केवल एक दो, केवल एक तीन, उपरोक्त सभी और इनमें से कोई नहीं आपके ऑप्शन में दिए गए हैं। क्या होगा इसका आंसर? यस, इसका आंसर होगा सी, उपरोक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव। देखिए, आप जानते ही हैं कि जो सदन होती है, जो संसद होती है केंद्रीय स्तर पर और राज्य स्तर पर जो विधान विधायिका होती है, उनमें पार्टिसिपेट करने के जो राइट्स हैं वो केवल उसके सदस्यों के पास होते हैं। मतलब बेसिकली जो हम जानते हैं कि राइट्स जो हैं, जो चुनकर या नॉमिनेट होकर वहाँ पहुँचे उन्हीं के पास होते हैं। केंद्रीय स्तर पर लोकसभा राज्यसभा के सांसद और राज्य स्तर पर विधानसभा के विधायक, इनके पास राइट्स होते हैं कि वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, डिस्कशन में हिस्सा ले सकते हैं। ठीक, उसमें ये पूछा गया है कि उन लोगों के अलावा और किन्हें संसद की कार्यवाहियों में हिस्सा लेने की इजाज़त होती है, और आपके तीन चीज़ें दी गई है, प्रधानमंत्री, मंत्री और महान्यायवादी। तो देखें, other than the basic members like सांसद और विधायक, मैं सेंट्रल लेवल की जब बात करती हूँ अभी, केंद्रीय स्तर पर आप देखिए कि अदर देन द पार्लियामेंटेरियंस जितने ऑफ काउंसिल, जितने आपकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं, मतलब जितना आपका मंत्रिमंडल होता है, उन सभी के पास राइट्स होते हैं कि वो दोनों ही सदनों की कार्रवाइयों में हिस्सा ले सकते हैं। मतलब ये तो हम जानते ही हैं कि जो मंत्री हैं वो मूल रूप से एक सांसद होंगे ही, वो हो सकता है लोकसभा के हों, वो राज्यसभा के हों, तो सांसद की हैसियत से वो अपने जो सदन है उसमें तो हिस्सा ले ही सकते हैं, लेकिन अगर वो मंत्री भी हैं तो वो दूसरे सदन में भी हिस्सा ले सकते हैं। ठीक है, और क्योंकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की मैं बात कर रही हूँ तो इसमें प्रधानमंत्री भी शामिल होते हैं। तो मान लीजिए अगर मैं बात करती हूँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, हम सभी जानते हैं कि एक सांसद के तौर पर वो लोकसभा के सदस्य हैं, तो लोकसभा की कार्यवाहियों में तो वो हिस्सा लेंगे ही, ठीक है, जो विधायी कार्रवाइयाँ उसमें तो वो हिस्सा लेंगे ही, लेकिन प्रधानमंत्री के हैसियत से वो राज्यसभा की भी कार्यवाहियों में हिस्सा ले सकते हैं। और ऐसे ही सभी मंत्रिमंडल पर ये चीज़ लागू होती है कि अदर देन वो जहाँ के मेंबर हैं, लेजिस्लेटिव मेंबर, दूसरे सदन में वो मंत्री की हैसियत से हिस्सा ले सकते हैं। तो मंत्रियों के पास, चाहे प्रधानमंत्री चाहे कोई भी मंत्री क्यों ना हो, उनके पास ये अधिकार आता है। और साथ ही साथ एक्सक्लूसिवली जो भारत का महान्यायवादी होता है उसके पास ये विशेष अधिकार होता है कि वो लोकसभा और राज्यसभा की मीटिंग में हिस्सा ले सकता है, but without a right to vote. Vote डालने की इजाज़त नहीं होती है महान्यायवादी को, पर वो पार्टिसिपेट कर सकता है। इज़ दैट क्लियर? इस वजह से इसका जो आंसर होगा होगा option C, all of the above.
ठीक, now let us move on to the question number seven quickly. Question number seven है आपका, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, उत्प्रेषण, प्रतिषेध, परमादेश, अधिकार पृच्छा। आप देख सकते हैं ये आपके फंडामेंटल राइट से क्वेश्चन पूछा है, ये रिट याचिकाओं से सवाल पूछा है। आपकी कुछ रिट याचिकाओं के नाम दिए गए हैं और उसके सामने विभिन्न परिस्थितियां दी गई हैं कि ये रिट याचिकाएं किन सर्कमस्टांसेस में इस्तेमाल की जाती हैं और आपको करेक्ट मैच करना है। तो इसके ऑप्शंस आप रीड कर ही सकते हैं। हम सीधा इसके सोल्यूशन पर देखते हैं। One two three four, two one three four, three four two one, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा इसका आंसर? यस, इसका आंसर होगा A one two three four. One two three four का मतलब है जो आमने सामने लिखे हुए हैं ना, ए के सामने वन, बी के सामने टू, सी के सामने थ्री, डी के सामने फोर, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, इसका मतलब certiorari when the subordinate court has given its decision तब इस्तेमाल किया जाता है। प्रतिषेध जो है जब अधीनस्थ न्यायालय ने अपना निर्णय नहीं दिया है तब इस्तेमाल किया जाता है। परमादेश जब कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करता है तब इस्तेमाल किया जाता है। अधिकार पृच्छा जब कोई व्यक्ति अवैध रूप से किसी लोक पद को ग्रहण कर लेता है तब इस्तेमाल किया जाता है। तो इस वजह से आपको ऑप्शन ए करेक्ट होगा। देखिए ये क्वेश्चन अभी जैसे मैंने कहा जो हमारे संविधान का अनुच्छेद बत्तीस है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़, संवैधानिक उपचारों के बारे में जिसमें कहा गया मौलिक अधिकारों में, उसके उसके रिट याचिकाओं से लिया गया है। संविधान का उपचार संविधान ने रिट याचिकाओं के तहत तय किया है कि अगर कुछ भी संवैधानिक तरीके से नहीं होता तो हम रिट याचिकाएं फाइल करके उन चीज़ों को सुनिश्चित कर सकते हैं या उसका उपचार कर सकते हैं। तो न्यायपालिका जो कि कस्टोडियन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, वो रिट याचिकाओं पर सुनवाई करके एक रिट ऑर्डर जारी करेगी और वो रिट ऑर्डर से जो गलत हो रहा था, गैर संवैधानिक हो रहा था, उससे संवैधानिक तरीके से करने पर फोर्स करेगी, एक लीगल तरह का फोर्स रहेगा वो। याद रखिएगा रिट का मतलब एक लैटिन वर्ड होता है रिट, जिसका मतलब होता है ऑर्डर। रिट अगर इशू करती है कोर्ट, आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों रिट इशू कर सकती है, तो रिट जब इशू करती है कोर्ट तो उसका मकसद जो चीज़ें उल्लंघन हुई हैं उनको पनिशमेंट देना नहीं, जिसने उल्लंघन किया उसे पनिशमेंट देना इसका मकसद नहीं होता, इसका मकसद होता है जो गलत हुआ है उसे ठीक करना, उपचार करना। ठीक है, तो बेसिकली अगर आप देखें तो अनुच्छेद बत्तीस में पांच तरह की रिट याचिकाएं दी हैं, habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari और क्यो वारंटो। ठीक है, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, उसके अलावा आपका प्रतिषेध है, उसके अलावा उत्प्रेषण है और अधिकार पृच्छा है। ये पांच तरह के रिट्स हैं जिनमें से चार हैबियस कॉर्पस को छोड़कर चार दी गई हैं। तो देखो सर्टियोरेरी और प्रतिषेध दोनों ही जुडिशियल क्वाजी जुडिशियल रिट है, जिसमें कोई हायर कोर्ट लोअर कोर्ट को अपने क्षेत्राधिकार से बाहर जाने से मना करता है। तो इसमें देखो सर्टियोरेरी तब इस्तेमाल की जाती है। सर्टियोरेरी का मतलब होता है the one who is certified, मतलब उस केस को उसे ट्रांसफ़र कर दिए जिसके पास अधिकार है वो केस का फैसला लेने का। जब कोई निचला कोर्ट अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर फैसला लेता है तो हायर कोर्ट उसे ये रिट जारी करके कहती है कि आपने जो अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाके फैसला लिया है उसे अधिकृत इकाई को या अधिकृत कोर्ट को ट्रांसफ़र कर दीजिए। Transfer that case to the one who is certified. ठीक है, तो इसमें लिखा यह है कि जब अधीनस्थ न्यायालय ने अपना निर्णय दे दिया उसके बाद ये सर्टियोरेरी का इस्तेमाल होता है। और प्रोहिबिशन का मतलब है जब अधीनस्थ न्यायालय के पास वो आता है और वो पेंडिंग है और उसने अपना फैसला नहीं दिया है तब प्रोहिबिशन का इस्तेमाल होता है। देखो अधीनस्थ न्यायालय, जो अधीनस्थ न्यायालय बोल रही हूँ मैं, सॉरी, मतलब जो लोअर कोर्ट है आपका, कोई भी लोअर कोर्ट हो सकता है, ठीक है। मतलब मान लीजिए कोई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने अपने परव्यू से बाहर जाकर, अपने दायरे से बाहर जाकर डिसीजन ले लिया, डिसीजन हो गया तो सर्टियोरेरी का रिट जारी होगा, लेकिन उसके पास वो केस आया है और उसके दायरे से बाहर है वो और अभी डिसीजन नहीं लिया है, तो हायर कोर्ट जो होगी, चाहे वो हाई कोर्ट है चाहे सुप्रीम कोर्ट है, उसके लिए एक प्रोहिबिशन की रिट जारी करके कहेगी कि वो फैसला वहीं पर रोक दीजिए, do not take that decision, प्रतिषेध कर दीजिए, निषेध कर दीजिए, क्योंकि आपके अधिकार क्षेत्र से बाहर है। तो सर्टियोरेरी जो है वो एक पॉजिटिव फॉर्म है, वो ट्रांसफ़र करने बोलती है, जबकि प्रोहिबिशन सिर्फ रोकने के लिए एक नेगेटिव फॉर्म है। दोनों ही एक उच्चतर न्यायालय निम्नतर न्यायालय को जारी करता है। ठीक है, तो इस हिसाब से फर्स्ट और सेकंड बिल्कुल करेक्टली मैच है। थर्ड वाला परमादेश हमेशा किसी न किसी परमादेश या मैंडेमस का मतलब होता है हम आदेश देते हैं। लैटिन में मैंडेमस का मतलब होता है हम आदेश देते हैं, वी ऑर्डर वी कमांड। तो ये तब इस्तेमाल होता है जब कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है अपना काम सही तरीके से जो गवर्नमेंट ने उसको ड्यूटी दी है वो नहीं करता है, इस वजह से सरकार उसे ऑर्डर देती है कि हम आपको आदेश देते हैं कि जो आपको कार्य अलॉट किया गया है वो आप करिए। तो इस हिसाब से जो इसमें लिखा है ना, जब कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करता तभी ऑर्डर जारी होता है, ये बिल्कुल सही है। और डी अधिकार परीक्षा ये तब इस्तेमाल हुआ होता है जब कोई पब्लिक ऑफिशियल ने अपने पद को गलत तरीके से ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है, तो उसे उसके अधिकार को प्रूव करने के लिए एक सवाल के तौर पर ये रिट जारी करती है न्यायपालिका कि आपने किस अधिकार से इस पद को ग्रहण करके रखा हुआ है। ठीक है, तो क्यों वारंट, बाय व्हाट वारंट या बाय व्हाट अथॉरिटी, किस अधिकार से। तो इसमें जो सामने लिखा ना कि जब कोई व्यक्ति अवैध रूप से किसी लोक पद को ग्रहण करता है तब ये जारी होता है, इस हिसाब से ये भी सही है। ठीक है, तो जिसका आपका ऑप्शन ए है one two three four, this is the correct answer. Is that clear? Now let us quickly move on to the next question. So question number eight है, भारत के कौन से राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए थे? ठीक है, इनमें से कौन अनअपोज्ड इलेक्ट हुए थे, इनमें से कौन से प्रेसिडेंट है? ज्ञानी जैल सिंह, वी वी गिरी, जाकिर हुसैन या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। क्या होगा इसका आंसर? एक्चुअली ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है ये आपका। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, यानी नन ऑफ दीज।
मतलब ये क्वेश्चन पूछा गया है कि, कि कौन सा ऐसा प्रेसिडेंट है जो इंडिया में निर्विरोध चुना गया था। तो याद रखें ऐसे दो ही प्रेसिडेंट हुए हैं जिनको अनअपोज्ड चुना गया। पहले तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक, जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, और हमारे के जो सिक्स्थ प्रेसिडेंट थे नीलम संजीव रेड्डी, जिन्होंने 1977 से 1982 के बीच का टर्म सर्व किया था as a president of India. ये दो ही ऐसे प्रेसिडेंट हुए हैं जो निर्विरोध चुने गए थे, बाकी इनमें से और कोई नहीं। ठीक है, I am keeping it short, the answer is option D, none of these. ठीक है, now let us quickly move on to the question number 9। So आपका क्वेश्चन नंबर 9 है, निम्न से कौन सा जनहित याचिका के अवधारणा के प्रवर्तक रहे हैं? ठीक है, which of the following is और are the promoters of the concept of public interest litigation. और आपके ऑप्शन है P N Bhagwati, V R Krishna Iyer, A और बी दोनों, और इनमें से कोई नहीं। पी आई एल से रिलेटेड क्वेश्चन है, क्या होगा इसका आंसर? यस, इसका आंसर है ए और बी दोनों, यानी आपका option number C is the correct answer. देखिए ये क्वेश्चन पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन से रिलेटेड है। ठीक है, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन या जनहित याचिका का मतलब है कि कोई ऐसी याचिका जो केवल सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में लगाई जा सकती है, जिसमें व्यक्तिगत हित शामिल ना हो करके जनहित शामिल हो। जो पीड़ित व्यक्ति है वो अपने लिए नहीं दायर कर रहा है, वो लोगों के हितों में यानी पब्लिक वेलफेयर में कोई याचिका दायर कर रहा है। शुरुआत से हमारे जुडिशियल सिस्टम में ये पी आई एल का अस्तित्व नहीं था। It was very for the very first time 1979 की अगर हम बात करेंगे तो ये एक याचिका लगी थी सुप्रीम कोर्ट में जो कपिला हिंगोरानी ने लगाई थी। अ, बिहार प्रिजनर्स की जो कंडीशन थी, जिनके ऊपर केसेस पेंडिंग थे, उनकी जो जेल में कंडीशन थी उससे रिलेटेड एक, अ, याचिका लगी थी। उसे याचिका को हुसैन आरा खातून वर्सेस बिहार गवर्नमेंट एक याचिका कही जाती है। और वहाँ पर उन लोगों के स्पीडी ट्रायल्स और उनकी कंडीशंस में सुधार के लिए याचिका लगी थी। तो देखो ये व्यक्तिगत मामला नहीं था, कई लोगों से जुड़ा ये मामला था। ठीक है, तो उस वक्त आपको याद रखना है कि उस साल सुप्रीम कोर्ट में याचिका स्वीकार की थी। तो उस टाइम सुप्रीम कोर्ट के ये दो जजेस थे, पी एन भगवती और वी आर कृष्ण अय्यर, जिन्होंने ये याचिका स्वीकार की थी। और उसके बाद से ऐसी कई याचिकाएँ तब से अब तक दायर हो चुकी हैं जिसे आप पी आई एल कहते हैं। तो एक हिस्टोरिकल एस्पेक्ट पूछा है आपसे क्वेश्चन में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का। पहली बार 1979 में जनहित याचिका लगी थी, हालांकि वो शब्द जनहित याचिका का इस्तेमाल नहीं किया गया था, बाद में इसे इलेबोरेट किया गया। ठीक है, तो पहले दो जजेस जिन्होंने एक्सेप्ट किया था जनहित याचिका जैसे कॉन्सेप्ट को, वो थे जस्टिस पी एन भगवती और वी आर कृष्ण अय्यर। ठीक है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। सो, आपका अगला क्वेश्चन है, अ, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। You have to match the following. Parties दी गई हैं और उनका एस्टैब्लिशमेंट ईयर दिया गया, आपको सही मैच करना है। बहुजन समाज पार्टी उन्नीस सौ चौरासी, आम आदमी पार्टी नाइन, अ, 2012, भारतीय जनता पार्टी 1980, वाई एस आर कांग्रेस 2011।
आपको ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट मैच करना है। क्या होगा इसका आंसर? यस, इसका आंसर होगा ऑप्शन ए 1, 2, 3 एंड 4, मतलब करेक्टली मैच्ड है। बहुजन समाज पार्टी 1984, आम आदमी पार्टी 2012, भारतीय जनता पार्टी 1980 और वाई एस आर कांग्रेस 2011। तो देखिए पॉलिटिकल पार्टी से ये रिलेटेड क्वेश्चन है। पॉलिटिकल पार्टीज़ में ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट जो है आप कुछ पार्टीज़ की याद ज़रूर रखेंगे। पहली बात तो जो इंडिया की 8 नेशनल पार्टीज़ हैं, ठीक है, जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस हो गई, बीजेपी हो गई, बीएसपी हो गई, ठीक है, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस हो गई, सीपीआई हो गई, सीपीआईएम हो गई, नेशनल पीपल्स कांग्रेस, नेशनल मतलब एनसीपी हो गई, उसके अलावा नेशनल पीपल्स पार्टी। ये जो 8 पार्टीज़ हैं, एक तो इनका ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट आप ज़रूर याद रखिएगा। उसके बाद आप इस दशक में जो भी इंपॉर्टेंट पार्टीज़ बनी हैं, जो रीजनल पार्टीज़ हैं, उन्हें याद रखिएगा। जैसे इसमें जो दो हैं, बीएसपी और भारतीय जनता पार्टी, ये तो नेशनल पार्टी है, लेकिन इसी दशक में 2011 में आंध्र प्रदेश में वाई एस आर कांग्रेस बनी है, ठीक है, युवा जन श्रमिक कांग्रेस जो बनी है। उसके अलावा आम आदमी पार्टी 2012 में बनी है। तो ये दोनों भले ही आपकी रीजनल पार्टीज़ हैं, लेकिन इसी दशक में बनी है, ये नवगठित हैं, इसलिए इनका भी ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट जो है आप याद रखेंगे। तो 8 कौन-कौन सी नेशनल पार्टीज़ है, इस पर से भी सवाल पूछता है, तो कौन सी है कौन सी नहीं, और उनके ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट ज़रूर याद रखें। और पिछले कुछ वर्षों में जो भी नवगठित रीजनल पार्टीज़ हैं उनका भी ईयर ऑफ एस्टैब्लिशमेंट आप याद रखें। तो इस हिसाब से इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। ठीक, now let us move on to the question number 11। So आपका क्वेश्चन है, निम्न में से किन राज्यों में पंचायती राज संस्था नहीं है? ठीक है, यहाँ पे कहाँ पे पंचायती राज इंस्टीट्यूशन नहीं है ये पूछ रहा है। और नागालैंड है, मिजोरम है, असम है, और आपको कोड दिए गए हैं कि कहाँ पर नहीं है, बताइए। केवल एक, एक और दो, केवल तीन, केवल एक और तीन। ठीक है, आपको बताना है यहाँ पे पंच-, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन कहाँ नहीं है। क्या होगा आंसर? इसका आंसर होगा बी, केवल एक और दो। तो देखिए, आप सभी जानते हैं कि Panchayati Raj institution seventy third amendment 1992 के ज़रिए पूरे इंडिया में लागू कर दिया गया था। ठीक है, आपको मैंने इसके बारे में पहले भी बताया, इसके संवैधानिक प्रावधान। यहाँ पे मैं डायरेक्ट आती हूँ कि ये रूरल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का जो अस्तित्व है भारत के सभी राज्यों में है, पर इसके अपवादों में याद रखिएगा तीन ऐसे राज्य हैं जो इसके अपवाद में हैं जहाँ पे ये लागू नहीं है। इसमें से जो दो शुरू के हैं, नागालैंड और मिजोरम, यहाँ तो ये लागू नहीं है, साथ ही साथ मेघालय में भी यह लागू नहीं है। दिल्ली को छोड़कर बाकी यूनियन टेरिटरीज में भी पंचायती राज संस्थाएँ नहीं हैं। ठीक है, तो नागालैंड, मिजोरम और मेघालय और उसके अलावा जो यूनियन टेरिटरीज हैं एक्सेप्ट दिल्ली, वहाँ पे पंचायती राज अस्तित्व में नहीं है, असम में है। इस वजह से इसका आंसर होगा बी, केवल एक और दो। Is that clear? So आपका last question for today's session है क्वेश्चन नंबर 12, और क्वेश्चन है, संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष करेगा, इसका प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद 110, 108, 118 या 112। What will be the answer?
आंसर होगा ऑप्शन सी, आर्टिकल 118। देखिए अगेन ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। पहली बात तो आप सभी जानते हैं, I do not like want to elaborate it, but थोड़ा सा मेंशन करना चाहती हूँ कि सभी जानते हैं कि जब भी लोकसभा राज्यसभा में कोई डेडलॉक पैदा हो जाए, एक ने हाउस ने बिल को पारित कर दिया, दूसरे हाउस ने बिल को पारित नहीं किया, तो उस केस में राष्ट्रपति एक संयुक्त सभा बुलाता है, संयुक्त सत्र बुलाता है और संयुक्त सत्र में फिर ऐसे विधेयकों पर जिसमें ज्वाइंट सेशन का प्रावधान है, ज्वाइंट सेशन करवा करके ही उसका निर्णय लिया जाता है। ठीक है, तो ज्वाइंट सेशन की जो अध्यक्षता करता है वो स्पीकर ऑफ लोकसभा करता है, ना कि राष्ट्रपति, ना ही वाइस, वाइस प्रेसिडेंट, ना ही कोई वाइस चेयरमैन। ठीक है, ये हम सभी जानते हैं कि speaker of Lok Sabha only presides over the joint session of the parliament. ये प्रावधान है और इस पर कई बार क्वेश्चन आया भी है। सवाल ये पूछा है कि इसके आर्टिकल में मेंशन है, आर्टिकल है 118 जिसमें rules of procedure of parliament दिए गए हैं, उसमें ये चीज़ लिखी गई है। हालांकि जब आप आर्टिकल्स पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे कि ज्वाइंट सेशन का प्रावधान आर्टिकल 108 में है। ठीक है, संयुक्त सत्र की बात 108 में है, तो हमें ये लगता है कि ऑटोमेटिकली उसको प्रिसाइड कौन करेगा वो भी 108 में दिया गया होगा, पर ये गलत है। ये ट्रिक करने के लिए इसने 108 डाला है। ज्वाइंट सेशन होगा ये 108 में ज़रूर दिया है, पर उसकी अध्यक्षता लोकसभा का स्पीकर करेगा, ये 118 में रूल्स ऑफ प्रोसीजर में दिया गया है। ठीक है, आई बात समझ में? तो थोड़ा सा जो ट्रिकी क्वेश्चन है उनको भी देख लीजिएगा। ठीक, so that is all with today session of Polity FTR. Now we will meet tomorrow at sharp 8 AM with few more important questions for your CGPSC prelims. Thank you so much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।